हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब तो आज मैं जिस टॉपिक की बात करने जा रहा हूं वह है बहुत इंपॉर्टेंट हुमन पेडिगरी एनैलिसस तो आपको पेडिगरी चार्ट दे रखे होते हैं हम इससे डिजीजिस के क्रोमोजोमल डिजीजिस को पढ़ते हैं जो अलग-अलग हमारे चार्ट होते हैं अलग-अलग उसके सिंबल्स होते हैं आज मैं आपको सिंबल्स समझाओंगा नेक्स पार्ट अ तो symbols कुछ इस तरीके से दे रख़े है NCRT में मैं उसी color में बताने की कोशिश करूँगा आपको दोस्तों जिस color मैं NCRT में दे रख़े हैं ताकि जादा अच्छे से हमें NCRT समझे पहले हम symbols देख लेते हैं पहला symbol दूसरा symbol same ही हमारा एक ये symbol ये symbol ये और क्या-क्या दे रख़ा है दोस्तों एक ये दे रख़ा है according to me ये दे रख़ा है same फिर red में दे रख़े है या औरेंज में ले लीजे आप red में ले लीजे जिसमें मन करें और ये हमारा हो गया बस हम यहीं तक देख लेते हैं इतने symbol दे रख़े हैं इतने ही हम पढ़ लेते हैं तो यार दिक्कत क्या होती है याद नहीं रहता कौन सा symbol किसका है किसका क्या मतलब है तो चलो एक कहानी देखते हैं कहानी क्या देखते हैं एक रियल फैक्ट ही सुनते है दोस्तों मैं तो रियल फैक्ट ही कहूंगा उसे जब शादी होती है तो लड़का बिचारा बली चड़ता है शादी के बाद लड़की मोटी होती चली आती है उसका बरन पोशन करने में लड़का पतला होता चला जाता है तो मोटा कून होता है लड़की होती है इसली फासी यह मतलब सिंपल स्कुर करता है जब मोटी जड़की है तो फैरा लड़क ही होगात इससे हमें sex unspecified है पता ही नहीं है वोई वाला case है चाहा था लड़का ममी ने, पापा ने चाहिए थी लड़की पता नहीं क्या ही हो गया इसका sex unspecified है पता ही नहीं है इसकी जो बीच में single line है वो डिनिट करती है हमारी mating कुऊ अगर इन दोनों के भी सिंगल लाइन है तो इन दोनों के भीiver मेटिंग अ इए दिन the matter करती है यह सिर्था संदय है यह सिर्थालाइन है तो मेटिंग वट करें रिलेटिव हुए इसंद सक्वेसा है 5, unfected इसका मतलब जो shaded नहीं है वो unfected है unfected individuals को show कर रहे यह हमारा जो symbol है अब यह symbol जो show कर रहे है सारे यह show कर रहे है affected female affected female और affected male यह सेमी है सेक्स अंस्पेसिफाइड यह भी affected दिखा रखा रखा है इसकी तो affected affected female female को कैसे याद रखेंगे female मोटी होती है प्लीज लड़ी क्यों बुरा मत मानना यह सिर्फ एक ट्रिक है समझाने का तरीक है मेरा तो लड़ी क्या मोटी होती है लड़के पतले होते हैं तो इस तरीके से हम देख लेते हैं अब इसमें